यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ पाप जानने की कोशिश होगी कुछ तारीख हैं जहन में नक्ष हो जाती हैं बुलाइ नहीं भुलाए जाती हैं और एक आसी ही तारीख है आज की लेकिन साथ से एक साल पहले कुछ ऐसा हुआ था इस शहर के अंदर पंचकुला के अगर बात की जाए कि लोग अभी भी उस दिन को नहीं भूले हैं और बहुत सारे लोगों के लिए वो काला दिन बहुत सारी तकलिफ हैं लेकर आता है। कि आज भी लोग सेहम जाते हैं आज भी पंचकुला के लोग उस खौफनाक मनजर को नहीं भूल पाए हैं और आज भी पंचकुला में 25 अगस को हुई हिंसा के दाग जिन्दा हैं। से आख फैलती रही हर्याना में और देश के दूसरे हिस्तों में तो उसके बाद यही सवाल खड़े हुए कि क्या सरकार नाकाम हो गई। क्योंकि 25 अगस 2017 का दिन यह वही दिन है जब बेरा प्रमुक गुर्मीत रामरहिम को सीबियाई की स्पेशल कोट ने सजा सुनाए थी और उसके बाद रामरहिम के पाले हुए समर्थकों ने पूरे हर्याना में तबाही मचा दी थी। चनिवार को इसका पूरा एक साल हो गया लेकिन अभी तक इसके मुख्य आरोपी पुलिस की गरब से बाहर हैं अब कानून विवस्ता पर सवाल खड़े हो रहे हैं कि आरोपियों में कानून का खौफ नहीं है या फिर आरोपियों को पकड़न में पुलिस नाकाम हो गई है बहुत सारे सवालों के जवाब जानने की फिलाल कोशिश होगी लेकिन उससे पहरे ये रिपोर्ट देखें पंच्छुला दंगे का एक साल आज भी ताजा हैं जख्र आज ही की दिन पंच्छुला जल रहा था हर तरफ आग की लप्टे थी तरी सहमी भीड थी कहीं गोलियां चल रही थी तो कहीं टंडे बरस रहे थे यह मन्जर आज भी लोगों के जहन में ताजा है आज भी पंच्छुला हिंसा का नाम आने पर लोग से हर जाते हैं वो दिन कोई कैसे भूल सकता है जब साध्वी और्शोशन मामले में देरा सच्चा सौधा प्रमुख खुर्मीद राम रहीम को तोशी करार देने के बाद ही समर्थकों ने हंगामा करना शुरू कर दिया था जहां तक नजरें घूम रही थी वहां तक राम रहीम के समर्थक कानून हाथों में लेकर सड़कों पर टांडव कर रहे थी ऐसा टांडव जिसके आगे पुलिस भी ने कमस तक नजर आई क्या हुआ था 25 अगस 2017 के दे राम रहीम को साध्वी और शोशन मामले में सजा हुई सजा के ऐलान के बाद राम रहीम के समर्थकों ने हिंसा की बंचकुला और हर्याना के बाकी हिस्तों में दंगे हुए हिंसा में 36 लोगों की मौत हुई तकरिबन 453 लोग खायल हुए आपजनी मामले में 177 तर्याफ आयार दर्श की गई 1137 लोगों को ग्रफतार किया गया 125 आरोपियों को भी ग्रफतार किया गया जिन्होंने पुलिस कर्मियों पर हमला किया पिछले साल आज ही के दिन पंचुला में तबाही का मंजर था देरा प्रमुक गुर्मीत रामरहीम इंसा के समर्थकों ने शेहर को तबा करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी उस दिन की हिंसा का कौफ आज तक लोगों के दिलों में है पंचुला को जलाने की फ्लानिंग करने वालों में हनी प्रेत इंसा, गोभी राम, सुरेंदर धीमान इंसा समय कई आरोपी जेल में हैं लेकिन मोस्ट वांटेड आदे तेंसा को अभी तक पुलिस नहीं पकड़ पाई है आदे तेंसा पर पचास हजार से लेकर पांच लाख उर्पे तक का इनाम रखा जा चुका है इसी केस महली प्रीफ का नाम आने के बाद तेरे की चेर पर से मिपासना का भी नाम आया था मिपासना के अरेस्ट वारन भी जारी किये गए वो डेरा सच्चा सौदा सिर्सा में ही है उसके मॉबाइल नंबर भी चल रही है इसके बावजूद अभी तक उसे नहीं पकड़ा जा सका उसे ना पकड़ा जाना पंचकुला पुलिस की कारवाई पर सवाल ख़ड़ा करता है पंचकुला को जलाने की फ्लानिंग करने वाले मोस्ट वांटेड अभी फरार है किछले पच्चिस अगस दो जाट सारा कोर्ट अनफॉर्चनेट इंसिडेट अच्छुला में विए उसके बार रियाना पुलीस ने बड़ी हिम्मत से और लेनत से और लोगों को पकड़ा उनके खिलाफ चलान दिये चलान भी चल रहे हैं तो छेक गो इंपोर्टरण आपमी पंच्छुला हिंसा के मुख्या आरोप्य आद तेंसा विपाशन समयत कर ये 22 आरोपय अभी भी पुलिस की ग्रफ से बाहर है जिने पुलिस जल्द पकड़ने के दावे कर रही है लेकिन सच यही है कि पंच्छुला दंगे को पूरा एक साल बीच चुका है लेकिन आज भी की जख मुतने ही हरे हैं क्योंकि ना तो दंगों के मुष्ट वांटेट पकले जा सके हैं और ना ही पीडितों को मावजा दिया गया है पंच्छुला सेक्टर पाँच का यही वेए है वही टैफिक चौक है जहां पर बाबा गुरुमीत राम रहिम के समर्फ़कों ने जम कर उसपाद मचाया था यही पर जो सैकड़ों की संथा में सैकड़ों की तादाद में समत्तर जबाबा को दोशी करार करते होने के बाद एक तक बाद से रोने हाँ जनी देटी कशलाएं गी थी कोई दर पौक नहीं ता हारा कि पूरे तरीके से धारा 144 पंच्छुला में थी सेना की टुपडियां बुलाई गई थी बैरिगेटिंग की गई थी बाद जूब इसके किसी देगे का कौफ नहीं ता तकरीबन 40 लोगों को इसमें जान कवानी पड़ी थी और कई लोग गंभी रूप से घायल भी हुए थे पंच्छुला का इतिहास का वो दिन आज भी लोगों के जहन में घर किये हुए है ठीक एक साल बाद क्योंकि बाबा को तो एकदम से जिस तरीके से 20 साल की सजा मिल गई थी और बाबा आज भी सुनारिया जेल में है लेकिन कई आरोपी आज भी है जैसे कि आगिते इंसलोंके खास चाहने वाले बाबा के या की भी गरम कह सकते हैं आज भी पुलिस दिरॉप से वो कही ना कही बाहर है और पुलिस के लिए उनको पकड़ना आज एक साल बाद भी चुनोती बना हुआ है लेकिन जो लोग है जिनके दिल में जो 25 अगस्ट 2017 के गटना आज भी घर किये हुए है उनका कहना कि आरोपियों को ज़्यादा से ज़्यादा सकते सचा मिलने की चाहिए कपिल नागपल के साथ मैं शची अरोडा पंच पुलिस है तो यह रिपोर्ट आपने देखी और यही कहा जा सकता है कि उस दिन लोग यही कह रहे थे कि नजाने कई घरों को निगलने के बाद आती है मदद भी शहर जलने के बाद आती है नजाने कैसी महे के बस्ती में वही जो दूद उबलने के बाद आती है हर तरफ आग थी किसी को भी नहीं बक्षा गया चाहे पुलिस कर्मी हो चाहे आमाद मी हो चाहे मीडिया हो सब भी कुपर हमले किये गए आग ही आग नजर आ रही थी एक फैसला और उस फैसले का रद्यामल ये हुआ कि इस तरह हिंसा हुई कि उसने प्रिदेश की कानू निवस्था पर बहुत सारे सवाल खड़े कर दिये एक साल बाद क्या कुछ बदला है एक साल बाद कितने सवाल जिन्दा हैं एक साल बाद ये सवाल हो रहे हैं कि आखिर कार अभी तक आरूपी क्यों फरार हैं तमाम खास महमान मेरे साथ जूड़ चुके हैं उनका प्रेच उनका तारूफ आप से कराता हूँ और चर्चा की शुरूआत करते हैं मेरे साथ रटार इपैस के शूनिंवरस परण साब हैं बदो अगते से टाखीarta स्बसाखा तयापका और वरिष अधिवक्ता संदीब कोटला थैं हमारे साथ हैं बदो सागत पर रनिक्ता जीमेरे साथ सब शुड़ूआत कानुन विवस्ता से करसे हैं के-शूमर सहाब पुलिस कितनी नाकाम थी इस दौरान और पुलिस कितनी नाकाम हैं अभी तक इस मामले को लेकर कि अगर अभी तक सभी आरोपी पकले नहीं गए हैं तो पिछले एक साल से डिसकस कर रहे हैं कि पुलिस की डिवटी बिल्गुल ना परवाई थी अगर पुलिस ठीक इंतसाम करती इनको यहां इकठे नहीं होने देती तो पुछ भी इंसा नहीं होनी थी इनको आराम से यहां इकठे होने दिया लाख़ा आत्मी माह आगे उनके बाका गरफ से बाहर हैं कई जो मुख्यारुपी हैं कुछ ला कुछ अंदर हैं कुछ बाहर हैं जो जिनके नाम बड़े मश्यूर हैं वो बाहर हैं पुलिस की परक्रिया है कि वह तफ्थी आराम से करते हैं जी वाकि उनके ऊपर मजबूरिया हैं कुछ administrative होती है कुछ सरकारी होती है कुछ पॉलिटिकल होती है सरकारी पूरियां कैसी होती है सरकार इंटर्फेर करेंगी तक मैं इसको छोड़ दो इसको पकड़ दो तो वह फिर क्या करेंगे ऐसे कहां पुलिस अफसर है जो अपनी इमांदारी से डिवटी दें किसी का पर भावना माने जादौन साहब सरकार पर भी बहुत सारे सवाल खड़े हुए कि आपने पहले लोगों को आने दिया फिर ये भी कहा कि नहीं भावनाओं के ओपर तो दारा 144 लागू ही नहीं होती इस तरह की बातें भी आई थी और आज तक सरकार का रोल इस मामले में किस तरह से आप देखत सवाल खड़े हो रहे थे और हाई कोट ने भी सवाल खड़े की हाई कोट ने ये भी कहा कि इतनी जो है इतने लोगों को क्यों जमा होने दिया जा रहा है और जमा हो रहे हैं तो सक्ती से रिप्टा जाए ची तो हाई कोट ने ये ओर भी किया था इसके बाद जो है इसके बा पर इनके साथ कोई चुनावी वादा निभा रही थी सरकार और इसके बाद भी जो घटना क्रम हुआ फिर इन्वेस्टिकेशन हुआ किस तरह का स्लॉपी इन्वेस्टिकेशन हुआ है कि सारे कोट में बरी हुए जा रहे हैं और तक्रिकी ग्राउंड पर हो रहे हैं कि देश्ट्रों के मुकदमे दर्जी हुए तो सरकार ने पर्मिशन नहीं दी तो आखिर में ये सारा पोल खोलो अव्यानी तो है कि आखिर में 這個 सरकार की क्या च्छा थी क्या मरजी थी वो सारा चलता रहा है ठी रास्क तक आ कि यहीं हिस्तिति तिक वोपीael साब लोग कोट में एक कौट ने एक करता हूं कि सारी गठना करम का जिम्वार मनोरलाल खट रहा है सी-म क्यूंकि पहले तो दो लाख लोगों को पंच कुला के अंदर एंटर करने दिया जी बड़े अराम से धारा एक सुच ताले लगा दी लोगों का आक हसाब करने के लिए कि दामने धारा एक सुच ताले कोई क लोग कारों का काफला इसके पीछे पीछे चुच तुरा और सरकार की फैलिर देखो धारा एक सुच ताले लगाने के बाद यह जो सारी हैपनिंग्स हुई उसकी सारी का जुम्यवार मनोलार खटर है उसका कारणी यह है अब यह कहते हैं बाद में पर्चे दर्ज हुए एक इसल साइए पर्चे दर्ज हुए एक साठाई गुए 200 लोग पकड़ले 500 लोग मकड़ले हजार लोग पकड़ले उनकी इंक्वारी हो रही है है इनक्वारी होके वो रड़ हो रहे है है मैं यह कहना चाहता हूं कि पर्चा-पर्चा मनोलार कर खटर के खराप क्यों नहीं दर दूसरी तरफ सरकार ये कह रही थी उस वक्त कि हमने इस तरह से प्लानिंग की थी अगर हम ऐसी प्लानिंग नहीं करते तो और ज्यादा खुन खराबा हो जाता उस दौरान वो याद करने पड़ने हैं मनजर के कि एक साल हुआ है आच वर हम हर साल याद करते रहेंगा इस दिन टैंक चौंग पर कवरेज कर रहे थे हमारी फोटो टीवी पर आ रहे थे लोग देख रहे थे जैसे ज़्याद का रहा है आती गई जाता है जो भी है साथ साथ हमने पतल जैसे सजेशन आई गई हमें पत्त्रकारा को इशारा किया गया कि आप यहां से निकलो कुछ हो शकता हम टैंक चौक से लेकर और दो और चार की डिवाइडिंग तक पुलिस का ऐसा प्रबंद था पर कोई बंदा नी था उसमें पुलिस पुलिस थी जब हम बाफ सा रहे थे तो पुछे क्या हुआ क्या हुआ मैंने एक दोग को का कि सजा होगी थोड़ी देर में डीसी साब मेर बदल बदल से निकली उसे साथ पुलिस थी वह आगे जाकर जहां बहरी टेर था बहां खड़ी होकर तो बरीफ लगी प्रेस को करने उतनी देर को बहां से वाज उठी ऐसे हाथ उठाए ये हुआ पर बाबा निर्दोस थावित हो गया निर्दोस तर दी गए अच्छा निर रुकी तो हमारी तरवाद डीसी साथा पीछे निकली बचाली प्रेगनेट थी उससे क्रॉस कि हमने हाफ हैड की बिल्डिंग क्रॉस की कुछ पत्रगा उसको दूसरे पुलिस वाड़ों ने ऊपर उठा कर तो पार कर आया जैसे हम अंदर गया भीड हमारे पीछे हमने दु तो जो महिले थी वह रोणे रख पड़ी उतनी देर में क्या हो बार जो आग जलनी पहले सामने बाड़ी बेल्डिंग में आयकार भाग मनें लगी पीछली में लगी चारोतार धुआं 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 थोड़ी देर में एक ओपी बैन थी वहां से स्टार्ट होई तो जैस हमारे समने एक स्फेद नीचे गाड़ी से इसको तीन चार बुजूर का अधुआ उनों ने फूंग लिया तब यह ऐसा हुआ कि मेरे फोन की बैटरी खत्म मुझे तो खार से बहुत पुरा आदम बड़ी मुश्कल से बच्पार अमने डीसी को फोन करें सारे पत्रकार के अ आप इस दिन को कभी भूल नहीं पाएंगा बिल्कुल मौत को देखा है घरवारे रोते रहे जब साइक है मैं सुनिल जी आपके पास भी आऊँगा क्या आप प्रिटेक्श दर्शिय है उस दिन के और मैं आप से जानूँगा लेकिन संदीक कोटला जी संदीक कोटला जी का इस मामले को लेकर कई देशों में चर्चा हुई कि हाँ भारत के कानून में चाय कोई कितना ये बढ़ा हो उनको सजा दी जाती है और किसी भी तरह की किसी भी तरह से उनको बक्षा नहीं जाता कई बार इतने लंबे刑 चल जाते हैं एक लंबे अर्षी से चल रहा था तो इसको किस तरह से देखा जाए कि देखना पड़ता किस बहुत नहीं पर चल रहे हैं किसा एकिस कोजेदे यहां पर यहाğ पर लेकर आ प्रशाशन का फेल्योर था जो वहां समर्थक आ रहे थे उनकी चेकिंग लेनी चाहिए थी अगर चलो आपका समर्थक वहां कठे होने देने तो एक कम से कम उनकी तलाशी तो लेते उनके पास कोई बं या कोई किसी तरह जो भी इंसिदेंट हुआ है कोई लाठी दिंटे वाला तो इंसिदेंट है नहीं इसमें पेट्रोल बं भी थे एवन पेट्रोल टैंकर तक पकड़े गए बाद में में सारी चीज़ें इनके पास आई है कि इस मोब के अंदर समर्थक से ज्यादा वो लोग थे जो दंगा फिलाने वाले थी जिनको हायर किया गया था देरा सच्छा सुद्धें की तरफ से पंचकुला अगर बचा है तो सिरफ हाई कोट से बचा है हाई कोट का ओडर ना होता प्रशाशन के उपर नचेलना होती दो हंडर सरकार को इतनी फट्फार ही नहीं लगती तो शाहिए और पूरि दिन की रिपूर्ट ली जाती थी फिर प्रशाशन को जो खोंडार देरेक्स इन से दी जाती थी कि हमें अगले दिन तक यह रिपोर्ट से ही है उसके बाद यह गिरफ्तार रही है अगर हाई कोट की नकेल ना उती तो 101 परसेंट जो पॉसकलाज बचा हुआ है तो सिर्फ और सिर्फ हाई कोट की वज़े से बचा नाकाम थी हमारी सरकार तो नाकाम है एक साल क एक और साब भी जोट चुके हैं बीजेपी से स्वागत आपका भी मैं आप दोनों के पास आता हूं रंजीता मेहता जी एक और हमारे महमाने सुनिल वसिश साब चश्मदीद हैं आप भी उस दिन के पिरतक्ष दर्शी हैं क्या हुआ था मैंने शुरू में कहा था कि एक ऐस साल पहले पंचगूला में ब्लैक डे था आज तक ऐसी घटना कभी नहीं हुई और मैं जे आपको बता दूंगी जे दिन ये घटना हुई उस दो दन पहले डी सी मैडम ने एक मिटिंग बलाही थी उस पे पांच आदमी बाबाजी के थे और दो हम स्वाज सेवी का सेवी थ वहां पार उन्होंने थे दो और अभी अंदर रहां उन्होंने उस वक्त यही कहा कि बाबाजी के जो भी जितने भी भगताएंगे उनको अंदर आने दो उनको रोकमात चाहे बान फोर्टी दाना लगी भी है वह वह पी चलने दो अगर आप ने रोका तो जयादा काम कि मैं यह वाली जगह से बालुगा यह वाली जगह से वालुगा और लंगर का पूरा इंतियाम किया तो यह जिस इस टोटल फैलियर ओव दा अरे आद गॉर्मन्ट पूलस भी साज मिली गए थी पूलस ने कुछ नी किया बूरा प्लैंड प्रोग्राम था जी उनकी छट्रिय अच्छा आज तक वो अभर पाए हैं अभी भी दरे हुए हैं अगर कोई सत्संग होता है ना तो डर वो उसी जाग जलता है और रंजीता मेहता जी बहुत सारी सभी के जहनों में वो यादे हैं रंजीता मेहता जी आपने भी तमाम चीज़े देखी सरकार की बातें भी सुनी अभी कुछ दिन पहले एक कारिक्रम के दौरान मुख्यमंत्री ने ये भी कहा था कि हमने तो इस तरह के इंतिजामात किये थे उस बाबा को यहां तक लाना बहुत बड़ी बात थी और कानून का जब मामला आता है तो फिर हम थोड़ा बहुत को नुक्सान होता है लेकिन हम ने कानून का पालन किया था कोड के आदेश का पालन किया था और हमारी वजह से और भी बहुत सारा नुक्सान हो सकता था लेकिन यह नुक्सान कम था इस तरह की बातें भी सुन्या में आई लासे रफसोस इस बात की है कि मुख्यमंत्री जी को हर चीज मामूली और थोड़ी सी नजर आती है अगर वो पंच्कुला के वासी होते और उस दिन पंच्कुला में आते छे बज़े से पहले यूंकि जो तांडर हुआ वो सुबे नौ बज़े से लेकर शान को छे बज़ लेकर शे बज़े क के बाद एंटरी की कि सबकु güb को शानत हो चुका है अगरे फोच सब्सक्राइब करों को मारा जा रहा था अटो को तोड़ा जा राका घरों के सीशे तोड़े जा रहे थे एक दहशत का महौल जो हम लोगों ने देखा है आज भी जब उसके बारे में बात करते हैं तो मारे डॉंक्टे खड़े हो जाते हैं और अब सोस की बात यह है कि पूरा का पूरा जो प्लैन किया गया था जो लोगों को यहां पर इकठा किया गया अरे धिकार है शरम है इस बात के उपर अगर आप सो गाडियां जो कि अस्त जो एक उसमें अनुमिनेशन भी थे उसकी अंदर तरल पदार्थ भी था उसकी अंदर पेट्रोल भी थे टैंक भरे के भरे थे जो पूरे के पूरे वहां से सिर्था से यहां पंच्छुला के अंद कि अपनी बात पूरी किजिए जल्दी से आप जी इस तरीके से दिवार उनको फांद कर उनको वहां से सेफ निकाला गया आप बताईए जब वहां पर एक डीसी मैंडम का यहाल था उनको समझ में आता है और सब अब बहुत नुक्साहन उसमें मीडिया का भी हुआ और पतनी मेरे साथ वरिष पत्रकार का रहे कि मीडिया पर क्या गुशात हो उस पर भी भुशादा ठीक है ठीक है ठीक है राजिये इस वहां जाब लेते हैं आपके बहुत सारे सवाल थे जो टोटल एफ़ायार जोटल हुई थी दोसोचालीस एफ़ायार जिसमें से एक सोसततर एफ़ायार केवल पंचकुला की एफ़ायार थी और आप देखिए कि जब बाईसो अटीस और आप गिनाते हैं और अरेस्ट सिर्फ ग्यारा सो तरफपन को कर पाते हैं और जो बीस कि यहां भी बैठे हुए हैं पूरे प्रदेश मिस्तरा की बात है कि सरकार उस वक्त भी फेल हुई थी और सरकार आज भी नाकाम नजर आती है इस मामले में कि अभी भी लोगों को मुआफ़ा नहीं मिला है जो पेडित हैं और जो मुख्य आरूपी हैं वो पुलिस की पुलिस पुलिस जहां खबर पढ़ पर जिए ना आपको कुछ बोला है रंजीता में बोलने दीजिए प्लीज आप बोलिए रंजीता में बोलने दीजिए देखिए आप 2007 से लेकि 2009 तक एम कृष्णन ने अपनी रिपोर्ट में सी बैके जो दे कि जितने लोग इनों ने ज परकार ने बापा को एक्रेस करने के लिए उस ऐसा का महौल पैदा हो कि वह यहां पर आए और यहां पर एरस बाफ़र हो और शांती शांती बहुत बहुत अची बात है यानि 16 लोग मर जाए जाए करोणा रुपे का नुकसान हो देश का प्रदेश का वो कुछ नहीं है कि उसका प्रोगर को यहां थाए आप नुकसान का प्रोसेज़ कुछ दो जाने की कि प्रोसेश का दोए इसके अंदर हमने जो गुर्मित रामरहिम का उसको औरेस करना था प्रॉपर डंक से लाना था शांति तुल्प तभी के लिए सरकार के एक मुठ राजिस गौर साहब सरकार के कई मंतरी बीजेपी के कई नेताओं की बड़े अच्छे तालुकात हैं बड़े अच्छे तालुकात थे गुर्मित जा रहा था इस दोरां शोथा जो में में ड़िस्टा कि अच्छा इक मिनट बता है दो लोग बोलेंगे तो वो समझ में नहीं आएगा उसे शिचिन हमारी होनी चाहिए आग कि हम ऐसी बात करें कि सभी को समझ पर आफ आज गा कि उसमें क्या यह कोशिश थी कि लिहाज बढ़ता गया गुर्मित राम रहीम का लिहाज नहीं उसको इस तरह से प्लाइंग क्या कि अच्छा और आपकी प्लानिंग पेल हो गई फिर भी चल्वी इस रखमत लाएगा तो यही बात गुर्मित राम नहीं प्लानिंग की बात करने कुछ लोग सरकार की नाकामी की बात करने प्रिशासन की नाकामी की बात कर रहे हैं पंच्छकुला में जुआग लगी वो मन्जर अभी पी ताजा है जल्द लौटने एक ब्रेक के बात बरेकबा स्वागत है आपका और एक बड़ी चर्चा इस बात पर हो रही थी कि आज से एक साल पहले 25 अगस का ही दिन था जब पंचकुला में आग लग रही थी गुर्मीत राम रहीम के समर्थकों ने आपके हवाले कर दिया थे शहर को और लोग खौफ जदा थे और आज भी बहुत सारे लोग खौफ जदा हैं जिस तरह से हमारे स्टुडियों बैठे महमान कहा रहे हैं कि अगर आज भी वहाँ पर इस तरह कोई कायकरम होता है तो लोग डर से जाते हैं तमाम महमान मेरे साथ जुड़े हुए हैं एक बार फिर से चर्चा की शुडवात कर भी तोड़फोड की कई ति आक के हवाले करने की कोशिश्य चींघे ती मौआख़बु नहीं मिला इसमें कौट किस तरह के आदेष दे इसको भी लेकर कुछ इन्हों बैस तक पर नाम बार बार लिया करते थे आज तक फरार यह नाम उसके उपर तबी पूरा एक साल हो गया आसका। मुझे नहीं लगता यह केस भी जो आट से दस साल हो गाद यह ट्रायल भी तुम्पलीट हो जगा है। जो जो डेरे सीवा थे खॉल दिया था। जी सब वहानामचर्च उप्ती तो क्या है कि इसका। जिस दिन से हर्याना के अंदर बीजेपी की सरकार बनी है उसका हम लोग ब्यान नहीं कर सकते पहला रामपाल संत पकड़ा गया उसको पकड़ने के लिए इन्होंने क्या स्टेट एक्स चेकर पे पैसा डाला नहीं कह सकते दूसरा जाटा रखने नहीं हुआ उस वक्त इन्होंने खूल दी और छूट दी चूट देने के बावजूद सारा रो तक सारा और जितने वीजार ज्लाइन से सारे जलाए तीसरा से यह राम इसका गुरी मितर राम प्रहिमिका के इस था चौथा एक और था जो आभी मुझे याद नहीं आ रहा यह सारे मनोल और खटर की फेलियूर है चलिए ठीक है केसी मलकानिया जी मीडिया पर भी हमला किया गया था उस दौरान और चुन-चुनकर मीडिया की गाडियों को निशाना बनाया गया मीडिया पर हमले की वचा क्या नजर आती है क्या इनको ऐसा लगा डेरा समर्थकों को किसी मीडिया को भी नहीं चुड़ना है मीडिया को तो इनने सेवा करके को पी था अच्छा पहले जो जहाँ चौक आठेंक आगा होको बहां इनन ने खाने का पुरा था मीडिया को पेक्टों में दिया है खाना खलाया, प्राप्तु शुरंदर धिमाना दूसरे पूर पच्टरकार को बहु पहचानते रहें, वहां मीडिया के जो इनके थे, वो जानते थे, मीडिया की गाड़िया कड़ी थी, वो कवरेज इस तरह की कर रहे थी, जो भीर थी उसकी कवरेज भी कर रहे थी, और बैं प्राइब की कोष्छिश की, और उनों पहले एक दो गाड़ियां को निसाना बनाया भाग जाएंगी, प्रांतो जो इनकी स्कीम सीप्टर भाग जाएंगी, प्रांतो जैसे भागने लगे तो दूसरे जो स्रदार लूते उन्हें लगा प्राइब की गाड़ियां इनको अगर पुलिस डटी रहती तो लोग सेफ रहते हैं, प्रांतो एक बाद पुलिस ने एक लाइन छोड़ कर कम से कम 15-20 मेटर पीछे आती है, उसके बाद इन्हों गाड़ियों को जलाना शूरू किया, पहचानते थे, इन्हों कि कवरें ना हो जो हम तोड़ खोड़ कर रहे ह हमें करने दिया जाए, बिल्कुल हमें पूरी पर्मिशन में लिए हमारे बेसे और गुरू से, जादौन साब अब इस केस में आप क्या कुछ देख रहे हैं, देखें मुख्यार उत्वी फरार मुआपजा मिला नहीं है, सरकार क्या रहे है कि हमने तो बहुत बड़े नुक से बचा लिया, थोड़ा सा नुक्सान ये हुआ है, सिरसा डेरी की संपत्ति से और जो डेरी की संपत्ति उससे मौपजा दिया जाए, इस्था से भरपाई की जाए, काम चल रहा है, उस तरीके से की हां लग रहा है, कि हां सरकार कुछ काम करें इस मामली में? सरकार की कोई मनसा नहीं, मैंने पहले भी का, सरकार तो उस फॉर्मूले पर चल रही है, कि गिलास आदा है, या गिलास आदा भरा हुआ है, आदा खाली है, इस सिद्धान पर चल रही है, वो ये कह रही है, कि हमने नुक्सान कम होने से में चल लिया, अरे ये नुक्सान जो वह प्रोपर एफिशेंटली काम नहीं कर पा रही इसका क्या मतलब है इसका मतलब सरासर है कि सरकार की इच्छा नहीं को सजा मिले मुझे लगता है कि इसको इस तरह से डिलाई देते हुए ग्रेजुली लोगों की मेमूरी से निकलते हुए इनको पूरी तरह से बरी करने के है कि अब नुक्सान की भरपाई की बात है तो हाई कोट ने जो है बैंक एकाउंट भी सीज़ करवा दिये हैं हाई के ओडर पर इनकी तमाम जो है इनकी जो इंडिस्टेल और कॉमर्चिल अक्टिविटीस थी वह भी बन दे तो इसका निप्टारा भी सरकार को जल्दी करव जब ही मिले केस तोमर साहब सर पुलिस जब कारवाई करती है तो कितने इंतजार पुलिस को करना पड़ता है अगर पुलिस को पूरी तरह से परमिशन दे दी जाती शुरू से ही जिस तरह से आपने कहा कि वक्त लगा था पुलिस की भी हाथ बंदे हुए होते हैं तो क्या इतना नुक्सान नहीं होता कानून से तो जी कोई टाइम का इनके पास होता ही नहीं है पुलिस मोलने तो तुरुत तो एक्षिन जो है ना यानि इमिजेट एक्षिन लेना पड़ता है 155 CRPC है जब कोई कोगनिजेबल ओफेंस उनके गटता है तो वो उसी वक्त तो लोने पच्कुला के निवासी हैं खुद मैं भी पच्कुले का हूँ सब बयान कर दिया है कि क्या क्या हुआ है उस कर्फ्यू में किस तरह एक मेरे पड़ोस में करनल साब है तो उनको विचारे बच्चे रोटिन देते टिफन आता था तो साथ दिन तक टिफन लिए उसके पास कि इस तरह उनको पास खाना पहुंचा है वो प्रोसियों कोई पता है तो इस परकार जो इतनी यातना है जहली है तो क्या लोग भूल जाएंगे नहीं कभी नहीं बूल सकता है इतना भारी यानि हर वक्त यह खत्रा था पता नहीं कब आपके उपर अटेक हो जाए कब आपके करने गुश्या है कब आपके माकान का आगे लगा दें वो इतने दिन तक राजेश गौर सहाब ऐसा नहीं लगता कि आपकी सरकार चीजों को शुरू में बहुत हलके में लेती है कि अच्छा ठीक होने दीजिए जब एक्दम से मामला बहुत जादा बिगड़ जाता है फिर सरकार की आँके खुलती है कि tirar कि क्या हो गया देखें कि देखें मैं आपको बताओं राम अगर दूसरा अगर गुरुवी राम रहीम एरेस्ट हुआ, एक मुझे मुझे पूरी बात करेंजिए, ठीक है रजीतारी आपके पास यहाँगा इनके पारेस्ट किया, यह नहीं हुआ कि अरेस्ट नहीं हुआ, कामयाद है, ठीक है, यह बात बिल्कुल सही है, पच्छकुला अगर जो एक आईपेस रांक का आदमी सस्पेंट हो रहा है, इसको हमने संग्यान लिया, उसका स्पास्पेंट करने से ठीक रहता है सब्सक्राइब, मैं यह कह रहा हूँ, कि कि शुरू में सरकार इस तरह के मामलों को हलके में लेती है, हो सकता है कि रामपाल का मामला था, उससे सबक लेकर आगे इस तरह की चीज़न होती, फिर जाट आरक्षन की बात की जाए, फिर उसके बाद गुर्मी तराम रहीं, कि शुरू में हलके में लिया जाता है, जब बहुत जादा मामले बगड़ जाता है, तब सोस्ते क्या रही है, क्या हुआ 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 कि किस तरह हैं इस बात को पूरा किया जाए हुआ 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 तो नजदी के अच्छी बात है हनी प्रीत को भी पुलिस ने नहीं मीडिया वालों ने दूड़ा था पहले सब्सक्राइब आरंजी तो मैता जी देखे आप इन्होंने भी यह बोला था कि एक पर सब्सक्राइब आपने बोला कि हनी पीड का नाम फायर में नहीं था अमानते लेकिन हनी पर रेस्ट किया इसका मतले में जो फायर भी यह तैजी में जी जब इन्वेस्टिकेशन चलती है एफायर फर्स इंफोर्शन रिपोर्ट होती है उसके बेस पे हम जूडने चुरू करते है जो जो लोग जहां जा पाये जाते है उस पे इन्वेस्टिकेशन की जाती है इस तरह ही होता कि हमने एफायर के लिए लोग सब एसके लिए यह मैं बात कहने करता हूँ तो क्या हुआ यह बात है कि यह कह रहे है कि हनी प्रीट का नाम निथा हमने इंक्लूड करवाया इनको एक अप्रिसेशन सब्सक्राइब अरेस्टिट हरनी वह अरेस्ट खुद हुई पतरकार भाय को उसने कहा कि मैं आ गई हो मुझे आ कर ले जाए अगर आप इसने ही सक्षम थे तो आपने आज तक विपास्टना को क्यों ने रेस्ट किया तीन बार वह गवाही देने के लिए आ चुकी है आपने उस पर आपने पतरी ओकार भाई में अटेना को इसने पर इस दो आपने प्रशूर ने करिंड़िव निदे उस प्रऊंग अगर वर लिए क्यों पर होता है वह गार जोदर हो आपने आपने शूरू पर इदूपार एक नहीं जोड़ता है इस ते बड़ाद रुदा परन ने जोड़ता है पर चाहिती के पाद राजीद आवांदीं ने राजीता जिसाइड करेंगी है या जनता जिसाइड करेंगी जनता जिसाइड करेंगी क्या सरकार नाकाम है आप तक किस तरह के मामलों में अभी ओपी गोल साथ के मामलों में बिल्कुल देखे गोल साथ को याद नहीं आ रहा था ज़िए फिर मैं आप इस्टूडियो में आता हूं जी मैं सर्विय कह रहा था ये बोलने की रंजीता जी बोल रही है कि उनको रिजाइन करना चाहिए आप मैं ये कोई कंपार्स है नहीं नहीं बात बताईए राजिश गौर्ड साथ कि क्या सरकार अब तक फेल है इस मामले में राजिश गौर्ड साथ क्या सरकार विवस्था के मामलों में इस तरह की बड़े हाथ के होते हैं इस तरह की बड़ी घटना होती हैं इस जाले जाले के और में गौर्ड साथ को बात राख विवस्था अब आप नहीं कि अगारा चाहिए प्रुचिए में इस तरह करने के लिए बड़े हो इस तरह कि इंत्जामात करने पड़ते हैं कि वो सक्सेसवे लो और मैं भी एक लाई में शिदी जहाए को पुनिश की अधर लेजाए जिसमें तरह है जिसमें फिर आप ने तरह तक यह में गाए कि अधर कर दो आपने काए कि लिए क्या आप लेजा फिर आपकर लेकिने के लिया काई केसी मलकानिया जी बहुत संग्षिप में तेखो यह जो है यह बोट की राजनीती थी बहुत बड़ा बोट बैंक है बाबाराम रहीम जी का और बहुत सारे सरकार में मंतरी भी बैठे हैं अधिकारी बैठे हैं वो नहीं चाहते थे कि बाबा जी को किसी तरह थेस पहुंचे औ बहुत से लोग तो यह मिनी चाहते थे कि बो अरेस्ट हो सके उन्होंने प्रबंद ऐसा कर रखा था कि बाबा जी अरेस्ट होने से पहले ही यहां से निकाले जा सके बिलकुल और ऐसा प्रयास भी किया गया और पुलिस अधिकारी तक को जो कुछ हुआ सब के सामने हैं उसक को चोटे सरकार को पता सा सरकार को सरकार की मदद भी कही ना कहीं इसके पीछे बोट-Bank था और बोट-Bank है अब अगर थोड़ा बहुत सुदर जाये राज़निती को और इसको आम जंता को बोट से थोड़ा लग रखो परसासन को जया यह जंता की बालाई के लिए अपने बोट बैंक अगर जाता है तो जाने दो प्रंतु जंता से के साथ खलवाड मत करो कि बोट बैंक की का आतर ऐसा नहीं होना चाहिए सब लोगे बात कर आपके पासं paul limits मैं आपके माद्यम से क skins cuk up को बता देना चाहता हूँ कि आपने चास साल में शर्यान्न के लोगों की जिनदिश्फ खेले खेला है अज हो समाली दौजार उननी में आपका अंधोड्राय और सफन्द? सरकार को कुछ करना फिर कौन करें के अगी है जो जितनी भी अटेचमेंट कोईगी प्रपर्टी की कोट करेंगी आज तक एक भी स्टैप इन्हों सरकार ने उठाया नहीं ना तो डेरा सील हुए जो सील हुए थे वो सारे देरे देरे रिलीज हो रहे हैं और वहाँ पर आज भी नाम चर्चा घर चल रहे हैं वहाँ सेक्टर पेइस जी एक संट ताली लगाकर पुलिस को बो दिया के इसको इंपलिमेंट नहीं करना है सब्सक्राइब है जो जैसे संटेंब्सक्राइब जो वहाँ बचाइदा हर संडे और हर इनके जो जो जयसे संट को बस्टब्सकर बनाया गया इसकास बनाए गया है सारे नामचर्चा घर के अंदर आज भी नामचर्चा हो। अब टेक्स चौंग पे केमरे द्वाला लगाए गई है और लोगों पे देश्चत इतनी जाला हो गई है लेकिन कोई भी केस जैसे अभी आपने देखा कि जितने के देश्चतरों के केस थे वो सारे बाफ्स हो गई अब लगता है कि यह सारा दाइडिती है बोटों का चक्करा यह बीस उननी से पहले पहले लेक्ष्णों से यह काफी जाने लोग छोड़ दिया गाए जितने सेक्टरों में गेट नहीं लगए थे ना सब सेक्टर वास्यों अपने गेट लगवाली हो अपने गेट खुद लग दो नहीं लगवाएगा और अपने पैसे लगवाएंगे और अपने अपने चौंकी दर ऌगवाएंगे वो भूज दो इस तरह की कोश्चें की जाती हैं तो लक्ष के उपराप करने के लिए कितना नुकसान सहा जा सकता है। इनके मंद्र जाते हैं और किस तरह से उन संबंदों को निवारे थे जो इनको जिताने के लिए जो डेरा ने अस्वासन दिया। आपना नुकसान करने कानुन वरस्ता की अमानना कर रही है, कानून की अदालतों की अमानना कर रही है, यह आखिर में अच्छी स्टिपी नहीं है। यह बड़ा एक समयधानिक संकत है। इस मामले में किस तरह से इंसाफ मिलें लोगों को, फ्यरितों को. सारे दोसी पकड़े जाएं और कोर्ट में फेश किये जाएं, कोर्ट इंसाफ करेगी। राजेश गौर साहब लग एक साफ मेरे पास बहुत कम अग्याएं। अधा मिनट अग्यार एक पहले आप आप बोलीज़ें। सबसे इंट्रस्टिक बात यह है कि जो इसमें एड़ोकेट है हनी प्रीट की वह और कोई नहीं एडीजीपी की खुद की धनमपत्नी है जब खुद की धनमपत्नी ऐसे केसिस को हैंडल करेंगी और लोगों को दो दो लागुर में देकर कि अगर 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 कोई प्रैक्टिस कर रहा है को बेंगे सकता किसी वह पॉस्टल ही नहीं जाना जी और जी गौर्ड साफ राजनितिक लक्षे था पत्रकार हमारे साथ है जादान साफ उनका कहना है कि लक्षे आप जो कह रहें ने कि लक्षे को प्राप करने के लिए तो र लोगों को मुआफ़ा मिलेगा जिनका नुक्सान हुआ क्यों नी मिलेगा जी परेशान उनके लिए कुछ आश्वासन आपकी तरफ से घण साब कुछ अश्वासन कुछ उम्थ है लोगों के लिए किया इंसाफ मिलेगा जल्दी मिलेगा जल्दी आरूपी पकले जैए लोगों से यहाँ बहुँआ इसक्र शुक्रिया बहुत मेहमानों का रंजीता मैता जी राजेश गौर साहाब को त्लाजी आपको बहुत शुक्रिया वसिश साब आपको शुक्रिया गोहल साब आपको शुक्रिया मलकानिया जी जादौन जी तोमर साब बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ चर्चा में जुड़ने के लिए स्तरकार का ये कहना है कि जल्दी मिलेगा फाइदा जल्दी आश्वासन मिलेगा जल्दी कि ये जल्दी कितनी देर में आती है बहुत बहुत शुक्राइब तमाम महमानों का और बहुत बहुत शुक्राइब तमाम दिर्शकों के इस कारिकन मुजूने के लिए नमस्कार झाल